हेलो स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे properties of external direct product. इसमें हम इसका एप्लीकेशन करेंगे, मीन्स एक एग्जांपल करेंगे। क्वेश्चन है find number of cyclic subgroup of order ten in Z hundred direct product of Z fifteen. So इसमें क्वेश्चन में गिवन है नंबर ऑफ साइक्लिक सबग्रुप, ये फाइंड आउट करना है। Find number of cyclic subgroup of order ten. Order ten का number of cyclic subgroup find out करना है in direct product of Z hundred and Z fifteen. So देखिए इसको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। पहले साइक्लिक सब ग्रुप का मतलब क्या है? Cyclic subgroup is generated by element of order ten. Cyclic subgroup का मतलब है कुछ जनरेटर होगा ऑर्डर टेन का। सो, देखिए element of order ten, order ten में एलिमेंट ऑफ ऑर्डर टेन हम लोग को निकालना होगा। सो, देखिए x equals to order pair A B belongs to Z direct product of Z hundred and Z twenty five. So देखिए टेन, टेन ये ऑर्डर पेयर है। ऑर्डर पेयर का एलसीएम कितना होगा? एलसीएम टेन होना चाहिए। ये बाय रूल हम लोग को थ्योरम पता है जो प्रीवियसली हम लोगों ने किया था। वो थ्योरम का स्टेटमेंट क्या था? Order pair of G one comma G two equals to LCM of order G one order G two. ये वाला स्टेटमेंट हम लोगों ने किया था। तो देखिए इसमें ऑर्डर पे ऑर्डर कितना है? टेन है। उसका एलसीएम हम लोग को निकालना होगा। सो क्या होगा ए, क्या होगा बी। यहाँ पे मैंने जी वन जी टू ले लिया। सो देखिए अगर मैं ए का वैल्यू वन लूँगी तो बी का वैल्यू टेन होगा, तभी एलसीएम टेन निकलेगा। सिमिलरली उस तरह से चेक करेंगे कितने ऑर्डर पेयर पॉसिबल है। अगर हम लोग ए में टू लिखेंगे, बी में फाइव होगा, तभी इसका एलसीएम टेन होगा। सिमिलरली थ्री होगा तो ये नहीं होगा, टू होगा, इसका ए का वैल्यू टू होगा तो बी का वैल्यू टेन होगा, उसका एलसीएम टेन निकलेगा। सिमिलरली फाइव, ए का वैल्यू फाइव होगा तो बी का वैल्यू टेन होने पर एलसीएम टेन होगा। सिमिलरली फाइव कॉमा टू इसका भी एलसीएम टेन होता है, टेन कॉमा वन इसका भी एलसीएम टेन होता है, टेन कॉमा टेन इसका भी एलसीएम टेन होता है, टेन कॉमा फाइव इसका भी एलसीएम टेन होता है। मतलब ऑर्डर टेन के जितने भी ऑर्डर पेयर पॉसिबल है उनका सबका मैंने ऑर्डर पेयर ले लिया और सबका एलसीएम कितना आ रहा है, टेन आ रहा है, टेन आ रहा है। तो अभी हम लोग देखेंगे कौन सा वाला डिविजिबल है और कौन सा वाला डिविजिबल नहीं है, then उसका हम लोग फाइव फंक्शन निकालेंगे। सो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में Z hundred direct product of external direct product of Z hundred and Z fifteen है। ये क्या है, ए है, ए के साथ ये डिविजिबल होगा और ये बी के साथ डिविजिबल है। देखिए ये वन है, वन क्या है, हंड्रेड के साथ डिविजिबल है, टेन फिफ्टीन के साथ डिविजिबल नहीं है। That means ये वाला ऑर्डर पेयर कैंसिल हो रहा है। देखिए टू डिविजिबल बाई हंड्रेड और five divisible by twenty five means ये वाला ऑर्डर पेयर रहेगा। Two divisible by hundred but two ten not divisible by twenty five, so ये वाला ऑर्डर पेयर कैंसिल हो जाएगा। Five divisible by hundred, ten not divisible by twenty five, ये वाला कैंसिल हो जाएगा। So five divisible by hundred but two does not divisible by twenty five, ये वाला भी कैंसिल हो जाएगा। Ten divisible by hundred, one divisible by twenty, twenty five, ये वाला रहेगा। ये ten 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 does not, ये मीन्स यहाँ पे तीन ही ऑर्डर पेयर पॉसिबल है। ये तीनों को लेकर हम लोग निकालेंगे total number of order and उसका सब ग्रुप निकालेंगे। सो देखिए नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे इसका सब ग्रुप और total number of order pair. So देखिए प्रीवियसली हम लोगों ने चेक किया कि बी नॉट और ये मतलब ये सारा एलसीएम था और ये सब one ten two ten five ten five two five. देखिए अभी हम लोग निकालेंगे मतलब कौन सा वाला डिलीट हुआ है ऑर्डर पेयर, one ten, one comma ten, two ten, five ten, five two, ten ten, मतलब इतना ऑर्डर पेयर इम्पॉसिबल है, समझ गए एलसीएम, बिकॉज ये second B does not divisible by twenty five, ये हम लोगों ने चेक किया। Then only possible are ten five, ten one and two five, only these are the possibility. So देखिए ये तीनों पेयर को हम लोग अभी टेस्ट करेंगे। सो केस वन में क्या होगा, देखिए एक एक ऑर्डर पेयर लेते हैं, पहले टू फाइव। देखिए हमारा क्वेश्चन में क्या था, direct product of Z hundred Z twenty five. देखिए टू जो है element, number of element order of two, two in किसमें है, जेड हंड्रेड में है। टू कहाँ पर है, जेड हंड्रेड में है। सो देखिए, सो इसमें क्या निकलेगा, Euler five function five of two. So देखिए सिमिलरली if five कहाँ पर है, ट्वेंटी फाइव में है। So number of element of order five in Z twenty five equals to five five. So अभी इसका टोटल नंबर ऑफ निकालेंगे। So five two into five five क्या होगा, बाय रूल हम लोग को थ्योरम पता है। सो फाइव टू में क्या होगा, इसका ऑर्डर वन आएगा और इसका क्या होगा, फोर होगा। So total number of order element is four. Similarly next, similarly हम लोग चेक करेंगे नेक्स्ट ऑर्डर पेयर को। सो देखिए टेन वन में क्या होगा, टेन वन में केस टू अब हम, हम लोग स्टडी करेंगे तो टेन वन में क्या होगा, so ten divisible by hundred, one divisible by twenty five, so five ten into five one, so five ten का क्या होगा फोर, ये क्या होगा वन होगा। सो नंबर ऑफ फोर होगा इसका, इस ऑर्डर पेयर का ऑर्डर कितना होगा, फोर होगा। सो देखिए केस थ्री भी हम लोग स्टडी करेंगे। केस थ्री में क्या है, ten five, so five ten into five five Euler function ले लिया, इसका कितना ऑर्डर आएगा फोर, इसका कितना आएगा फोर, सो ये क्या आ गया सिक्सटीन हो गया। So total number of element of order ten, order ten का टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, four plus four plus sixteen equals to twenty four. ये तीनों केस में हम लोगों ने, हम लोग को पता चला कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने आएंगे ऑर्डर टेन के, ट्वेंटी फोर। अभी इसका हम लोग को सब ग्रुप निकालना है। सो सब ग्रुप निकालने के लिए हम लोग को टेस्ट सब लोग, सब लोग अभी हम लोग क्या निकालेंगे, सब ग्रुप निकालेंगे। सो देखिए यहाँ पर एक केस मैंने स्टडी किया। So let x one comma x two dot dot x twenty four, क्योंकि इतने नंबर ऑफ एलिमेंट है total, so x twenty four element, इसका सब ग्रुप हम लोग को जनरेट करना पड़ेगा। Let H one be the one sub group. So देखिए एच वन में देखिए हम लोग का पहले टेन आया, उसके बाद समथिंग निकला। सो देखिए number of generator of H one, H one का नंबर ऑफ जनरेटर कितना आया, देखिए फाइव टेन आया सपोज। सो फाइव टेन का एलिमेंट कितना था, फोर है। सो यहाँ पे H one has, H one has four element of order ten. So four element in one group, four element one group में नंबर ऑफ एलिमेंट कितना हो गया one. So twenty four group में क्या होगा, twenty four by four equals to six. So we have six cyclic subgroup of order ten in Z direct external direct product of Z hundred and Z twenty five. समझ गए। देखिए और एक एग्जाम्पल हम लोग करेंगे। देखिए उस एग्जाम्पल में क्या है। Find a subgroup of Z30, external direct product of Z30 and Z12 isomorphic to external direct product of Z6 and Z4। देखिए Z external direct product of Z6 and Z4, इसमें ऑर्डर क्या है? सिक्स है, और इसमें ऑर्डर क्या है? फोर है। सो, ये एक साइक्लिक है और ये एक साइक्लिक है, इसको इसका आइसोमॉर्फिक हम लोग दिखाएंगे। सो, देखिए जेड थर्टी, इसमें ऑर्डर कितना है? थर्टी, और इसमें ऑर्डर क्या है? ट्वेल्व है, बट इसमें एटलीस्ट सिक्स ऑर्डर सिक्स का होना चाहिए और इसमें एटलीस्ट फोर का ऑर्डर होना चाहिए बिकॉज ऑफ दिस। सो ये साइक्लिक भी हुआ, ये साइक्लिक भी होगा। सो, देखिए इसमें कितने किस, कितना ऑर्डर है इसका, जेड थर्टी का ऑर्डर कितना है? थर्टी है। सो देखिए ये thirty, so six divided by thirty six is six. यहाँ पर देखिए इसका ऑर्डर सिक्स है, इसका ऑर्डर फोर है, इसका ऑर्डर थर्टी है और इसका ऑर्डर ट्वेल्व है, बट एटलीस्ट इसका ऑर्डर सिक्स होना चाहिए और इसका ऑर्डर फोर होना चाहिए। That means six is divisible by thirty, six divisible by thirty और four divisible by twelve. Uh, so 6 divisible by 30 means there exists a subgroup of H1 of order 6. मतलब इसमें इसका ऑर्डर सिक्स है उसका ऑर्डर थर्टी है, मीन्स एटलीस्ट इसमें एक सब ग्रुप H1 of order six का होना चाहिए। सो, पहला सब ग्रुप H1 कितना हो गया? थर्टी बाई सिक्स, जनरेटर कितना हो गया? फाइव हो गया। सो, देखिए four divided by twelve, there exist a subgroup H2 of order four, means इसमें एटलीस्ट कितना सब ग्रुप होगा? एच टू, ये सेकेंड सब ग्रुप कैसे होगा? Twelve by four equals to three. So इसमें इस सब ग्रुप का जनरेटर इतना है और इस सब ग्रुप का जनरेटर इतना है, means direct product of H one and H two equals to इसका इतना जनरेटर निकला है और, और external direct product of three. So ये किसके आइसोमॉर्फिक है? So this isomorphic to Z six और this isomorphic to Z four. Thank you.